तो दोस्तों कई बार आप इस तरह के sentences भी बोलते हैं जैसे कि जब देखो खेलता रहता है या फिर जब देखो तुम रोती रहती हो या फिर जब देखो वह कुछ करता रहता है तो इस तरह की sentences को हिंदी से English में किस तरह से translate करते हैं तो चलिए इस वीडियो में जाल लेते हैं तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं इसके structure के बारे में तो देखे इसके structure में आपको सबसे पहले लिखना है whenever I see उसके बाद आपको उस subject के नाम लिखना है जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं उसके बाद आपको लिखना है keep और उसके बाद आपको जो आपकी वर्व आएगी उसको आपको ing लिख देना है तो चलिए मैं आपको कुछ examples दे देता हूं उससे पहले यदि अभी तक आपने हमारी book को और हमारे app को डाउनलोड नहीं किया है तो description में लिंक है वह से जाकर आपसे डाउनलोड कर सकते हैं तो देखे इसमें पहले example क्या है जब देखो वह खेलता रहता है तो इसकी English कर सकते हैं एक example और देखते हैं जब देखो तुम बहाने बनाते रहते हो तो इसकी English बनेगी whenever I see you keep on making excuses तो इस तरह से आपने ट्रांसलेट कर सकते हैं अब मैं आपको प्रैक्टिस के लिए आपको सेंटेंस देता हूं जब देखो वह पढ़ता रहता है तो इसको आपको ट् तरह मैं थे चुक के लिए रहता मनतल कर दो सेंटेंस, तरह सकते हैं लिएां जब देख ओेनदेदीश देखो